हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं why previous year questions are important. और ये मैं बात कर रहा हूं class 12 के बच्चों के लिए जो बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं। तो बच्चों class 12 के जो भी बच्चे हैं उन सभी लोगों को बता देता हूं कि जो एग्जाम का पैटर्न होता है सीबीएसई का, अगर मैं बात करूं पिछले साल जो एग्जाम्स हुए हैं, let's say last 10 year के जो एग्जाम्स हैं, उन सभी एग्जाम में आप एक टेंडेंसी देखोगे कि एक portion of exam exactly repeat होता है। अगर आपने पिछले 10 साल के सारे क्वेश्चन किए हुए हैं हर सब्जेक्ट के, तो ये मान लीजिए कि वो सब्जेक्ट आपका बहुत अच्छे से प्रिपेयर्ड भी है और इस साल जो पेपर होगा उसमें आपके अच्छे नंबर भी पक्के हैं। और ये 10 साल के जो पेपर है ना बेटा, इसके लिए मैं आपको एक सोर्स बताता हूं, बहुत ही अमेजिंग बुक है ये ओसवाल की CBSE last 10 year solved papers, इसके बारे में बात करूंगा मैं, ठीक है। और इसकी अवेलेबिलिटी भी बहुत इजीली आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, अमेज़न से आप इसे ऑर्डर भी कर सकते हैं, ठीक है। अब इस बुक के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं, फिर मैं वापस से आऊंगा कि जो प्रीवियस ईयर के पेपर है वो इंपॉर्टेंट क्यों है। अब प्रीवियस ईयर के पेपर इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि हमें इस साल जब हम पेपर देंगे तो मार्क्स लेके आने हैं। अब क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर इंपॉर्टेंट है तो उनके सॉल्यूशन भी इंपॉर्टेंट होंगे, वो मिलेंगे आपको इस बुक में। कि भाई कई बच्चे होते हैं जिन बच्चों को सारी चीजें आती हैं, they know numericals, they know derivations, they know theory, लेकिन उनको कॉन्सेप्ट भी पता है, लेकिन सवाल को या उसके आंसर को लिखना कैसे है कि मेरे पूरे मार्क्स आए, मेरे मार्क्स कटे नहीं, ये उन्हें नहीं पता था, इसलिए बेटा वो बाकी लोगों से पीछे रह जाते हैं। अब ये कैसे सीखोगे आप कि कैसे लिखना है किसी भी आंसर को, 1 मार्क आंसर है तो कैसे लिखना है, 2 मार्क है तो कैसे लिखना है, 5 मार्क है तो कैसे लिखना है, ये आपको इसमें पता चलेगा, क्योंकि इसमें एग्जैक्टली उस तरीके से सॉल्यूशन बनाए हुए हैं क्वेश्चंस के कि जिस तरीके से कोई आपका एक नंबर भी नहीं काट सकता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बच्चों को बहुत सारी चीजें आने के बाद में उनकी परसेंटेज 80 बन रही है, 82 बन रही है, 78 बन रही है, 75 बन रही है, जबकि they know उनको उतना ही आता है जितना कि 95% वाले बच्चे को आता है, लेकिन कहां पीछे 95% वाला ऐसी बुक पढ़ रहा है, उसे सॉल्यूशन कैसे लिखना है, आंसर कैसे लिखना है ये पता है, और जो 75 वाला है उसको ये नहीं पता है कि भाई सॉल्यूशन कैसे लिखना है। तो एक ही चीज में 20-20% का अंतर आ रहा है दो बच्चों की परसेंटेज में, ठीक है। तो अगर आप अच्छी परसेंटेज बनाना चाह रहे हो तो obviously you have to know कि आपको आंसर को कैसे लिखना है, राइट। वापस से आते हैं कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का क्या लिंक बनता है किसी भी ईयर के आने वाले क्वेश्चंस के साथ में, ठीक है। तो बेटा पिछले साल का जो पेपर है एग्जैक्टली वो पेपर तो रिपीट नहीं होगा, उससे पिछले साल का पेपर है, हो सकता है उसमें से कुछ क्वेश्चन आ जाए, उससे पिछले साल का क्वेश्चन हो सकता है उसमें से कुछ क्वेश्चन आ जाए। तो ऐसे अगर आपने 10 इयर्स के क्वेश्चन पेपर्स अच्छे से सॉल्व कर लिए और उन क्वेश्चंस को अच्छे से लगा लिया, तो बेटा इस चीज को आप मानो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं अपने बोर्ड के एग्जाम में। और इस बुक की एक और अच्छी खासियत बताता हूं आप लोगों को।
इसमें ना आप लोगों को सारे सब्जेक्ट के पिछले 10 साल के पेपर के सॉल्यूशन इसी एक बुक में मिल जाएंगे। तो देखो वन स्टॉप सॉल्यूशन है ये, ठीक है। अब आपको बेटा प्रिपेयर तो सारे ही सब्जेक्ट करने हैं, क्योंकि आपकी जो परसेंटेज काउंट होगी वो सारे के सारे सब्जेक्ट्स की काउंट होगी, ऑब्वियस सी बात है। ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ आपके फिजिक्स के मार्क जुड़ रहे हैं या केमिस्ट्री के जुड़ रहे हैं या मैथ्स के या बायो के या इंग्लिश के जुड़ रहे हैं, राइट। ऐसा तो नहीं होगा। जो मार्क्स जुड़ेंगे सभी सब्जेक्ट के जुड़ेंगे। तो सभी सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप लोगों को बहुत अच्छे से कर लेने हैं पिछले 10 साल के, क्योंकि जो फ्रेश ईयर होता है, यानी कि लेट से इस ईयर पेपर हो रहा है और इससे पिछला जो ईयर था उसमें पेपर हुआ, आपने उस पेपर को कर लिया तो उस पेपर में से बहुत कम चांस है कि कोई क्वेश्चन रिपीट हो। हाँ, उस चैप्टर से क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, बट उस पेपर से क्वेश्चन रिपीट हो बहुत कम चांस है। बट हाँ, अगर आपने 10 साल के पेपर कर लिए तो बेटा आपको पेपर एग्जैक्टली ऐसा दिखेगा जैसे कि आपने ऑलरेडी सब कुछ पढ़ा हुआ है, क्योंकि हमें पता है कि जो ट्वेल्थ का सिलेबस है वो कांस्टेंट है, फिक्स है, चैप्टर्स फिक्स है, उनके नंबर्स फिक्स हैं, बहुत ज्यादा सीबीएसई बदलाव नहीं करती है अपने सिलेबस में, राइट। थोड़ा बहुत बदलाव होता है, that is less than 5%, कुछ ऐड या कट होता है तो 5% ही होता है, उसका वॉल्यूम बहुत ज्यादा नहीं होता है, राइट। और वो भी बेटा पहले कहीं ना कहीं किसी पार्ट में आया होता है। सीबीएसई जनरली ऐड कम करती है चीजों को, कट ज्यादा करती है। उसके अलावा मैं बात करूं तो ऐड करती है उन्हीं चीजों को करती है जो पहले उसने कट कर दी है, एक बेसिक गाइडलाइन फॉलो करती है वो, ठीक है। तो आप लोगों को बता देता हूं कि अगर आपने पिछले 10 साल के क्वेश्चन पेपर्स बहुत अच्छे से करे हुए हैं, आपको ये पता है कि सॉल्यूशन कैसे लिखना है, आपके अच्छे नंबर पक्के हैं, ये पक्की बात है, ये फैक्ट है। और बच्चे जनरली इसे इग्नोर करते हैं, बिल्कुल इग्नोर करते हैं, वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर पे ध्यान नहीं देते हैं। हम उन्हें बताते रहते हैं कि बेटा आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो अच्छे से करने ही करने हैं। सोचो एक चैप्टर है, लेट्स से कोई भी चैप्टर है एक्स, ठीक है, उस चैप्टर से 5 इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो वो पांचों उन 10 साल में कभी ना कभी अल्टरनेटिव आ गए होंगे कि पहले साल ये आ गया, दूसरे साल ये आ गया, तीसरे साल ये आ गया, चौथे साल ये रिपीट हो गया। तो बेटा क्योंकि जो हमारा सिलेबस है वो फिक्स अमाउंट में है, तो पिछले 10 साल में कहीं ना कहीं वो सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ चुके हैं जो इस साल भी पूछे जाएंगे। तो आप खुद समझिए इस बात की इंपॉर्टेंस को कि पिछले 10 साल में कहीं ना कहीं सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट है मेरे वो आ चुके हैं और उन्हीं में से पेपर बन के अब आना है। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए कि आप पिछले 10 साल के पेपर जो हैं उनको अच्छे से कर लो, उनके सॉल्यूशन कैसे लिखने हैं ये अच्छे से सीख लो। आई होप आप लोगों को ये इंफॉर्मेशन काफी हेल्पफुल लगी है। Thank you so much.